स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में एक नए शीर्षक की संपूर्ण व्याख्या को साझा करने के लिए। आज का जो नया शीर्षक है, कक्षा बारह के UP Board छात्रों का तीसरा अध्याय है। शीर्षक का नाम है पवन दूत का, जो कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा रचित है। पवन दूतका में राधा जी की मनोदशा का भावपूर्ण चित्रण किया गया है। इस पद्यांश का अर्थ समझने से पहले मैं अपना परिचय देना चाहूँगी। मैं आशा कनौजिया, प्रवक्ता Hindi, जीजीआईसी होशियारपुर, नोएडा। ये हमारा छोटा सा प्रयास है कि मैं आपको अपने शब्दों में इस पद्यांश की व्याख्या को समझा सकूँ। तेरे में है ना यह गुण जो तू व्यथाएँ सुनाए, व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना, बैठे जो हो निज सदन में मेघ सी कांति वाले, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना। तेरे में है ना यह गुण जो व्यथाएँ, व्यथाएँ मीन्स व्यथा या पीड़ा, मति मीन्स बुद्धि, युक्ति या युक्तियों का मतलब है यत्न या उपाय, सदन मीन्स होता है घर, कांति वाले शोभा वाले, विरह विधुरा मीन्स होता है वियोग से दुखी, सुरति मीन्स स्मृति। आइए चलें अर्थ को समझने का प्रयास करते हैं। प्रस्तुत पद्यांश में राधा जी कहती हैं कि हे पवन, हे पवन दूतिका, तू बोल तो सकती नहीं, अतः वह उसे वाणी के बिना संकेतों के द्वारा ही श्री कृष्ण को अपना संदेश देने की युक्ति समझाती है।
तेरे में है ना यह गुण जो तू व्यथाएँ सुनाए, व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना। बैठे जो हो निज सदन में मेघ सी कांति वाले, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना। राधा वाणीहीन पवन को संवेदन के द्वारा संदेश पहुँचाने की युक्ति बताती हुई कहती हैं कि हे पवन, मैं जानती हूँ कि तेरे में यह गुण नहीं है कि तू मेरी पीड़ाएँ मेरे प्रियतम को सुना सके। व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना, इसलिए तू अपने व्यापार अर्थात क्रियाकलापों को तेज बुद्धि और युक्तियों से चलाना। तात्पर्य यह है कि अपने व्यापारों के द्वारा ही तू मेरी भावनाओं को व्यक्त कर देना। बैठे जो हो निज सदन में मेघ सी कांति वाले, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना। यदि वे बादल के समान कांति वाले घनश्याम अपने घर में बैठे हों तो तू उस भवन में लगे चित्रों को ध्यान से देखना। जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई, तो जाके निकट भाव से यूँ हिलाना। प्यारे होके चकित जिससे चित्र की ओर देखे, आशा है यूँ सुरति उनको हो सकेगी हमारी। विरह विधुरा मीन्स बताया था हमने, वियोग से दुखी, सुरति मीन्स स्मृति। यदि उन चित्रों में राधिका जी कहती हैं, यदि उन चित्रों में तुझे कोई विरह पीड़िता का चित्र मिले तो तू उसके पास बार बार जाकर प्रेम से उसे इस प्रकार हिलाना।
कि जिससे चकित होकर मेरे प्रियतम उस चित्र को देखने लगे। मुझे आशा है कि इस प्रकार उन्हें हमारी याद आ जाएगी। किसी विरह विद्रा के चित्र को हिलाकर राधा की विरह वेदना को व्यक्त करने की कवि की कल्पना अनूठी है। भाषा शुद्ध संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली को सुंदर साहित्यिक रूप दिया गया है।